आप कितने जवान हैं या कितने बड़े हैं यहां मैं आपकी एज नहीं पुछ रहा हूं difficult question चलिए सवाल बदलता हूं आपकी mental age क्या है वो क्या होता है आपने नोट किया होगा कुछ लोग अपनी उमर से ज़्यादा दिखाई देते हैं कुछ लोग अपनी उमर से कम दिखाई जयते हैं आप अपनी physical age को पार्लर जाकर या दूसरे तरीकों से रोक सकते हैं लेकिन mental age को नहीं छुपा सकते हैं पूरी दुनिया में हर व्यक्ति की biological age ही जरूरी नहीं कि उसकी mental age भी हो अब अगर आप अपनी mental age के बारे में जाना चाहते हैं सो सीनिजर कलब के इस वीडियो को देखिए इसमें आपको कुछ सवालों को जवाब देने होगे और वीडियो के आई में पता लगेगा कि आपकी mental age क्या है इसके लिए आपको दस सवालों का जवाब देना होगा Rules एकदम simple है हर सवाल के जवाब के लिए आपके पास 10 seconds का time है आपके दिमाग में आने वाली पहली बात उठाकर जवाब देख ज्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है खुद के प्रति इमांदार रहो यह जानकारी सिर्फ आपके लिए है औरों के लिए नहीं हर सवाल के 5 options होंगे और हर एक जवाब का एक score है अंत में सारे नंबर काउंट करें और वीडियो के अंत में description देखें अगर आपकी उम्र 50 या अधिक है और score कम है तो इसका मतलब यह नहीं कि आपका IQ लो है और score ज्यादा है तो इसका मतलब कि आपकी जिन्दगी में खराव है आप एक मचीर व्यक्ति की तरह सोचते हैं कागस, पेंसिल या पेंट अपने पास रखें तो क्या आप तयार हैं तो चलिए शुरू करते हैं इन पांच जानवरों की तस्वीर में एक जानवर चुने भेडिया, जिराफ, हाथी, बंदर, घोड़ा अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें कुकीज, चॉकलेट, एप्पिल पाई, डोनट्स और पैट्टीज अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें आपके लिए पैसा कितना जरूरी है? बिल्कुल भी नहीं, कुछ-कुछ जरूरी है, जरूरी है, काफी जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें खाली समय में आप क्या करना पसंद करते हैं? सोना, तीवी देखना, खाना बनाना, किताब पढ़ना, क्रिकेट या कोई और गेम खेलना अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें इन में से कोई एक बॉल चुने अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें इन में से कौन सा आपको अच्छा लगता है? परिवार में किसी की साल गिरहा परिवार में किसी का जन दिन तेवहार मनाना छुट्टी का पहला दिन नए साल का स्वागत अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें अपने स्वस्थे के बारे में आप कितना चिंतित हैं? बिल्कुल भी नहीं जस्ट नार्मल रेगुलर चेकप बहुत चिंतित बहुत ज़रूरी है अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें चुटिया कैसे बिताते हैं? समुद्र तट पर एम्यूजमेंट पार्क में म्यूजियम या किसी एतिहासिक स्थान पर जाते हैं नए नए शहर घूनना पसंद करते हैं या अपने होम काउन या माता पिता के घर जाते हैं अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें इस तस्वीर में आपको कौन सा रंग ज्यादा दिखाई देता है? A, B, C, D या E अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें और अंत में आपको कौन सा फैशन पसंद है? फॉर्मल या कोई भी जो समय के अनुसार हो धीला ढाला, पारमपरे किया, कुछ भी अब अपने सिलेक्शन के हिसाब से नंबर कागस पर लिखें अब दसों सवालों के नंबर टोटल करें अगर आपका स्कोर 100 से 170 के बीच में है, तो आपकी मिंदल एज 12 साल तक के बच्चे की है इसका मतलब यह नहीं कि आप में बच्पना है इसका मतलब कि आप पूर्जा और उत्साह से भरे हुए है आपकी परस्नेलिटी में यंग बने रहने और हर समय आनन्त से सियर्लेस होकर जीना है ठीट उसी प्रकार जिस प्रकार एक बच्चा मस्थ होकर जीता है कुशी से भरा जीवन जीने के लिए आपको आसपास के इन्वायर्मिंट के बारे में अधिक जागूख होने की जरूरत है लेकिन अपनी कुशी और बच्पना खोए बिना आप अपनी जिम्मेदारी के बारे में जानते हैं लेकिन हमेशा उन्हें पूरा करने में सक्षम नहीं है जिसकी वजह से आपके अंदर मूर्ट स्विंग्स होते हैं जो की इस उम्र में स्वाभाविक हैं आप आनंद और जिम्मेवारियों के बीच में एक बैलिंस रखते हैं आपके लिए आनंद दायक जीवन जीने के लिए एक ही समय में जिम्मेदार और खुश रहने का तरीका ढूनना महत्वपून है अगर आपका स्कोर 270 से 350 तक है तो इसका मतलब आपका व्यक्तिक्व एक consolidated adult की तरह है आप हमेशा अपने लिए सिर्फ अच्छे की तलाश में रहते हैं जब भी आप चाहते हैं समय की जरूरत के हिसाब से आप serious और responsible हो जाते हैं आप enjoy करना भी जानते हैं अगर आपका स्कोर 360 से 440 तक है तो इसका मतलब आप एक mature adult की तरह सोचते हैं आप जिम्मेदार हैं और अपनी priorities को जानते हैं Stability और security आपकी प्राथमिक्ता रहती है आपके लिए responsibilities को पूरा करना जीवन में बहुत ज़रूरी है पर fun करना नभूरी अगर आपका स्कोर 440 से ज्यादा है तो इसका मतलब आप जानते हैं आपको क्या चाहिए और उसे कैसे पा सकते हैं आप जतिल चीजों का आनंद लेते हैं और सामने आने पर एक-एक पॉंट पर ध्यान देते हैं बढ़ती हुई उम्र में आपको समय समय पर आराम की ज़रूरत है यह मत भूले कि आपके शरीर में बदलाव बहुत तेजी से हो रहे हैं ज्यादा ना सोचे जब आप बहुत ज्यादा सोचते हैं तो जिन्दगी के कुछ हसीन पल जिन्दगी से कम हो जाते हैं आप अपने परिणाम के बारे में क्या सूचते हैं आप 80 साल में 18 के हैं या 18 साल में 80 साल के नीचे कमेंट बॉक्स में अपने विचार लिखिए पूरा विश्वास आपको ये वीडियो फसंद आया होगा इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करें और अगर आप हमारे चैनल पर ने हैं तो सबस्क्राइब भी करें